तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम 2022 में जितने भी देशों के नए राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री बने हैं तो उन सभी को हम आज के इस वीडियो में देखेंगे। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज के वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है। आप वीडियो पूरे एंड तक देखते रहिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है, भारत की प्रथम आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन बनी? तो देखिए सबसे पहले भारत की बात करें तो आप सभी जानते हैं अभी हाल ही में भारत की नई महिला राष्ट्रपति बनी है जिनका नाम है Dropadi murmu. तो इसका आंसर ए हो जाएगा। देखिए Dropadi murmu ये भारत की प्रथम आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनी है और ये देश की पंद्रहवें नंबर की राष्ट्रपति हैं और इसी के साथ ये भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति भी बनी है। तो याद रखना है। देखिए Dropadi murmu ने 25 जुलाई 2022 को चौदहवें उपराष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी का स्थान लिया है। तो याद रखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दो है, भारत के नए चौदहवें उपराष्ट्रपति कौन बने हैं? तो देखिए 2022 में भारत के चौदहवें नंबर के नए उपराष्ट्रपति बने हैं जगदीप धनखड़। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। देखिए जगदीप धनखड़ उपराष्ट्रपति बनने से पहले पश्चिम बंगाल के राज्यपाल थे और यह भारत के चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति बन गए हैं। देखिए जगदीप धनखड़ ने 11 अगस्त 2022 को वेंकैया नायडू जी का स्थान लिया है। तो याद रखना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटेन की नई महिला प्रधानमंत्री कौन बनी? तो दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी हाल में ब्रिटेन की नई महिला प्रधानमंत्री बनी है जिनका नाम है लिज ट्रस। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। देखिए लिज ट्रस ने 6 सितंबर 2022 को ब्रिटेन के प्रधानमंत्री पद की शपथ ग्रहण की है। देखिए इसी के साथ लिज ट्रस ये ब्रिटेन की तीसरी महिला प्रधानमंत्री बनी है। और देखिए इन्होंने किसका स्थान लिया, यानी कि इनसे पहले ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो बोरिस जॉनसन थे। और अब ब्रिटेन की नई महिला प्रधानमंत्री बन गई हैं लिज ट्रस। याद रखना है। देखिए ब्रिटेन की बात करें तो आप सभी जानते हैं ब्रिटेन की राजधानी लंदन है और ब्रिटेन की मुद्रा है पाउंड स्टर्लिंग। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चार है, श्रीलंका के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो देखिए श्रीलंका के नए राष्ट्रपति बने हैं रानिल विक्रमसिंघे। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। देखिए रानिल विक्रमसिंघे ये 21 जुलाई 2022 को श्रीलंका के नए राष्ट्रपति बने हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री कौन नियुक्त हुए? तो इसका आंसर सी हो जाएगा दिनेश गुणवर्धने। देखिए 22 जुलाई 2022 को श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री बने हैं दिनेश गुणवर्धने। अब देखिए मैं आपको बता दूं, श्रीलंका के नए राष्ट्रपति बने रानिल विक्रमसिंघे और नए प्रधानमंत्री बने हैं दिनेश गुणवर्धने। अब श्रीलंका की राजधानी की बात करें तो देखिए श्रीलंका की दो राजधानी है। इसकी विधायी राजधानी है श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टी और इसकी कार्यकारी और न्यायिक राजधानी है कोलंबो। और श्रीलंका की मुद्रा है श्रीलंकाई रुपया। याद रखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अगस्त 2022 में विलियम रूतो किस देश के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए?
तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा केन्या के। तो देखिए अगस्त 2022 में केन्या देश के नए राष्ट्रपति बने हैं जिनका नाम है विलियम रूतो, याद रखना है। देखिए केन्या की बात करें तो केन्या की राजधानी नैरोबी है और इसकी मुद्रा है केनियन शिलिंग। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, जुलाई 2022 में किसने इजराइल के अंतरिम प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया? तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा येर लेपिड ने। तो देखिए जुलाई 2022 में इजराइल के अंतरिम प्रधानमंत्री बने हैं येर लेपिड। देखिए येर लेपिड ने नेफ्ताली बेनेट की जगह इन्हें कुछ महीने के लिए इजराइल का अंतरिम प्रधानमंत्री बनाया गया है। देखिए इजराइल की राजधानी की बात करें तो इसकी राजधानी जेरूसलम है और मुद्रा है इजरायली नई सेकेल। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ है, जून 2022 में अल्बानिया देश के नए राष्ट्रपति कौन बने? तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा जनरल मेजर बज बजराम बेगज। तो जून 2022 में अल्बानिया देश के नए राष्ट्रपति बने हैं जनरल मेजर बजराम बेगज, याद रखना है। देखिए अल्बानिया की राजधानी तिराना है और इसकी मुद्रा है अल्बानियाई लेक। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन है, जून 2022 में जूनियर फर्डिनेंड मार्कोस किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फिलीपींस के। तो देखिए जून 2022 में फिलीपींस के नए राष्ट्रपति बने हैं जूनियर फर्डिनेंड मार्कोस, याद रखना है। देखिए फिलीपींस की बात करें तो फिलीपींस की राजधानी है मनीला और इसकी मुद्रा है पेसो। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दस है, मई 2022 में ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री कौन बने? तो देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा एंथनी अल्बानिस। तो देखिए एंथनी अल्बानिस मई 2022 में ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं। देखिए ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है और मुद्रा है ऑस्ट्रेलियाई डॉलर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मई 2022 में सोमालिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा हसन शेख महमूद। तो देखिए मई 2022 में सोमालिया के नए राष्ट्रपति बने हैं हसन शेख महमूद। देखिए सोमालिया की बात करें तो सोमालिया की राजधानी मोगादिशु है और इसकी मुद्रा है सोमालियाई शिलिंग। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मई 2022 में किसने कोस्टारिका के नए राष्ट्रपति के रूप में पदभार ग्रहण किया? तो दोस्तों मई 2022 में कोस्टारिका देश के नए राष्ट्रपति बने हैं रोड्रिगो चावेस रोबल्स। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। देखिए कोस्टारिका की राजधानी सेन जोस है और मुद्रा है कोस्टा रिकन बृहदांत्र। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मई 2022 में फ्रांस की दूसरी महिला प्रधानमंत्री कौन बनी? तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा एलिजाबेथ बोर्न। 2022 में मई 2022 में फ्रांस की दूसरी महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? तो एलिजाबेथ बोर्न बनी है, याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अप्रैल 2022 में फ्रांस के दूसरी बार राष्ट्रपति कौन बने?
तो देखिए फ्रांस के दूसरी बार राष्ट्रपति बने हैं इमैनुअल मैक्रो। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। तो दोस्तों फ्रांस के राष्ट्रपति बने हैं इमैनुअल मैक्रो और फ्रांस की दूसरी महिला प्रधानमंत्री बनी है एलिजाबेथ बोर्न। तो दोनों याद रखने हैं। और देखिए फ्रांस की राजधानी पेरिस है और मुद्रा है यूरो। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मई 2022 में दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली? तो इसका आंसर ए हो जाएगा यून सुक येओल। तो देखिए मई 2022 में दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति बने हैं यून सुक येओल। देखिए दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल है और मुद्रा है दक्षिण कोरियाई वॉन। तो याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अप्रैल 2022 में स्लोवेनिया के नए प्रधानमंत्री कौन बने? तो दोस्तों स्लोवेनिया देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं रॉबर्ट गोलोब। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। देखिए स्लोवेनिया की राजधानी जुब्लजाना है और मुद्रा है यूरो, याद रखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह है, अप्रैल 2022 में पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री कौन बने? तो देखिए पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री बने हैं शाहबाज शरीफ। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। और देखिए पाकिस्तान के वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है? तो आरिफ अलवी हैं। और पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है और मुद्रा है पाकिस्तानी रुपया, याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कैटलिन नोवाक किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी? तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा हंगरी की। तो देखिए 2022 में हंगरी देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है जिनका नाम है कैटलिन नोवाक, याद रखना है। देखिए हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट है और मुद्रा है हंगेरियन फोरिंट। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सियोमारा कास्त्रो किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? तो इसका आंसर ए हो जाएगा होंडुरास की। तो देखिए होंडुरास देश की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? तो सियोमारा कास्त्रो बनी है। देखिए होंडुरास की राजधानी तेगुसिगाल्पा है और मुद्रा है लेम्पिरा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2022 में चिली देश के सबसे युवा राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो देखिए चिली देश के सबसे युवा राष्ट्रपति बने हैं जिनका नाम है गैब्रियल बोरिक। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। देखिए गैब्रियल बोरिक ये 36 साल की उम्र में चिली के सबसे युवा राष्ट्रपति बने हैं। देखिए चिली देश की बात करें तो चिली की राजधानी सेंटियागो और मुद्रा है चिली पेसो। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मार्च 2022 में माल्टा के दूसरी बार प्रधानमंत्री कौन बने? तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा रॉबर्ट अबेला। तो मार्च 2022 में माल्टा देश के दूसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं रॉबर्ट अबेला। देखिए माल्टा की राजधानी बालेटा है और मुद्रा है यूरो। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मार्च 2022 में तुर्कमेनिस्तान के नए राष्ट्रपति कौन बने? तो तुर्कमेनिस्तान के नए राष्ट्रपति बने हैं सरदार बर्दी मुहामेदोव। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। देखिए तुर्कमेनिस्तान की राजधानी है अश्गाबात और मुद्रा है तुर्कमेन नया मनात। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, जनवरी 2022 में एंटोनियो कोस्टा किस देश के फिर से प्रधानमंत्री बने हैं?
तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, पुर्तगाल के। तो देखिए 2022 में पुर्तगाल के फिर से प्रधानमंत्री बने हैं एंटोनियो कोस्टा। देखिए एंटोनियो कोस्टा ये 2015 से पुर्तगाल के प्रधानमंत्री हैं और पुर्तगाल के वर्तमान में राष्ट्रपति हैं मार्सेलो रेबेलो डी सोसा और पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन है और मुद्रा है यूरो, याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, जनवरी 2022 में इटली के फिर से दूसरे कार्यकाल के लिए राष्ट्र कौन राष्ट्रपति बने हैं? तो इटली के नए राष्ट्रपति बने हैं दूसरे कार्यकाल के लिए सर्जियो मत्तारेला। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। देखिए इटली की राजधानी रोम है और मुद्रा है यूरो। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2022 में बारबाडोस देश की लगातार दूसरी बार प्रधानमंत्री कौन बनी? तो इसका आंसर ए हो जाएगा मिया मोटली। तो देखिए मिया मोटली ये बारबाडोस देश की लगातार दूसरी बार प्रधानमंत्री बनी है। और देखिए बारबाडोस देश की जो वर्तमान में राष्ट्रपति हैं डेम सेंड्रा मेसन, ये 2021 में बारबाडोस देश की प्रथम राष्ट्रपति बनी थी, तो याद रखना है। और देखिए बारबाडोस देश की राजधानी ब्रिज टाउन है और मुद्रा है बारबाडोस डॉलर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीदरलैंड के लगातार चौथी बार प्रधानमंत्री कौन बने? तो नीदरलैंड के लगातार चौथी बार प्रधानमंत्री बने हैं मार्क रूट। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। देखिए मार्क रूट ये 2010 से नीदरलैंड के प्रधानमंत्री हैं। देखिए नीदरलैंड की राजधानी एम्स्टर्डम है और the Hague को इसकी प्रशासनिक राजधानी का दर्जा दिया जाता है और इसकी मुद्रा है यूरो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये थे 2022 में अब तक जो सभी जितने भी देशों के नए राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री बने हैं जिनके बारे में मैंने आपको बताया। अब चलिए आज का क्वेश्चन देख लेते हैं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। तो यहाँ पर आज का प्रश्न है, भारत में कुल कितने रेलवे जोन हैं? तो देखिए इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है कि भारत में वर्तमान में कुल कितने रेलवे जोन हैं। देखिए भारत में जितने भी रेलवे जोन हैं तो उनका एक वीडियो मैंने इससे पहले बना दिया था। अगर आप उसे देखना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो को लास्ट में सभी महत्वपूर्ण टॉपिक के वीडियो मिल जाएंगे, आप वहां से जाकर प्लेलिस्ट में विजिट करके सभी वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया और आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।